भारतीय रिजर्व बैंक ने जून 2022 में ऐलान कर दिया कि जल्दी ही क्रेडिट कार्डों को UPI से लिंक करने की सुविधा शुरू कर ली जाएगी और सरकार द्वारा जारी किया गया रुपे कार्ड इसके लिए सबसे पहले चुना गया है। RBI गवर्नर के 8 जून 2022 के इस announcement को सुनिए।
It is now proposed to allow linking of credit cards on the UPI platform. To begin with, the RuPay credit cards will be linked to the UPI platform. This will provide additional convenience to the users and enhance the scope of digital payments.
RBI के इस कदम के दूरगामी परिणाम हो सकते हैं। आपके और मेरे लिए इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये होने वाला है कि अब हम लोग UPI से अपनी पसंद की चीज़ खरीद कर उसके पैसे बाद में चुकता कर सकेंगे, यानी UPI की सेफ और तेज़ सुविधा के साथ credit card का फ़ायदा भी। साथ ही credit card के डिटेल कहीं नहीं डालने होंगे, जिससे फ्रॉड कम होंगे। अगर आप कारोबारी या दुकानदार हैं तो ये हो सकता है कि क्रेडिट कार्ड कंपनियों का कमीशन कम हो जाए और आपको swipe machine रखने की ज़रूरत भी न पड़े। सबसे बड़ा फ़ायदा ये कि इससे विदेशी कार्ड कंपनियां भारत की शर्तों पर काम करेंगी और उनकी मनमानी कम से कम कुछ हद तक तो कम हो ही जाएगी। चलिए समझते हैं ये सब कैसे संभव होगा। क्या आपको पता है कि credit card कैसे काम करते हैं? अगर आपके पास credit card नहीं है तो सुनिए, अगर है तब भी सुन लीजिए, कुछ अंदर की बातें पता लगेंगी। बैंक वाले अक्सर खाता खोलते समय डेबिट कार्ड इशू कर देते हैं। ये वो कार्ड होता है जिससे आप एटीएम में जाके अपने खाते से पैसे निकाल सकते हैं। जो दुकानें या मॉल आदि डेबिट कार्ड से पेमेंट लेते हैं, वहाँ मशीन पर इसे swipe करके पेमेंट कर सकते हैं और आप कई तरह के बिल भी डेबिट कार्ड से पे कर सकते हैं। लेकिन डेबिट कार्ड आपको उतने ही पैसे निकालने देता है या पेमेंट करने देता है जितना आपके खाते में जमा होता है। इससे अलग होते हैं credit card. ये भी अधिकतर बैंकों द्वारा ही जारी किए जाते हैं। इसका फ़ायदा ये होता है कि आप पैसे पहले खर्च कर लेते हैं और उसका भुगतान बाद में करते हैं, इसीलिए इन्हें credit card कहते हैं। क्रेडिट का मतलब एक तरह का लोन। जैसे आपने एक तारीख को credit card से तीस हज़ार का मोबाइल खरीदा और उसका पेमेंट पच्चीस तारीख को किया, तो एक तरह से कार्ड की कंपनी ने आपको पच्चीस दिन का क्रेडिट यानी लोन दे दिया। क्रेडिट कार्ड कंपनियां हर महीने में कुछ दिनों के लिए ये क्रेडिट या लोन बिना ब्याज के देती हैं। तो इसका मतलब क्रेडिट कार्ड कंपनियां फ्री में लोन बांटती फिरती हैं? इसका उत्तर होगा हाँ और नहीं। हाँ इसलिए कि सच में ये आपको क्रेडिट देती हैं, तो फिर ये पैसे कैसे कमाती हैं? होता यह है कि कुछ निश्चित समय तक credit card का क्रेडिट फ्री होता है, लेकिन अगर आपने नियत समय पर पैसे नहीं लौटाए तो ये बहुत महंगे दर पर ब्याज वसूल करती हैं। साथ में ये Karobariyon se credit card से जो लेन देन होता है उसमें से कमीशन वसूलती हैं, जो कीमत का दो से तीन परसेंट तक हो सकता है। इस समय दुनिया में कुछ क्रेडिट कार्ड कंपनियों का varchasw है और जब भारत ने अपना रुपे कार्ड चलाया तो इन्होंने आसमान सिर पर उठा दिया और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कोशिश की कि रुपे कार्ड फेल हो जाए, लेकिन भारत की सरकार ने रुपे कार्ड को सरकारी स्कीमों के लाभार्थियों के खातों से जोड़ दिया तो फिर ये चल निकला।
इसी तरह ये कंपनियां भारत में UPI की बड़ी सफलता से तिलमिलाई हुई हैं, क्योंकि इनका कारोबार लगातार भारत में घट रहा है, जबकि इन कंपनियों को भरोसा था कि भारत में वो दुनिया में सबसे ज़्यादा credit card बेच पाएंगे और लोगों को इनकी लत लग जाएगी और वो इसका बेतहाशा उपयोग करेंगे और इनको खूब कमीशन मिलेगा। RBI के इस कदम से इन credit card कंपनियों के सामने एक नई समस्या आ गई है। वो ये कि जब वो UPI से जुड़ेंगे तो उनके कमीशन का क्या होगा, क्योंकि UPI से लेन देन में तो कमीशन नहीं मिलता। अब ये करें तो क्या करें? अगर नहीं जुड़ते तो कारोबारी कार्ड से पेमेंट लेना बंद कर सकते हैं, क्योंकि इनको कमीशन देने की वजह से उनका मुनाफा कम हो जाता है और लोगों के बीच में UPI और वॉलेट काफ़ी पसंद किए जाने लगे हैं। लगता है जैसे ई वॉलेट कंपनियां जैसे कि पेटीएम, फ़ोनपे, मोबीक्विक, इन कंपनियों ने UPI के आगे घुटने टेक दिए और UPI से जुड़ गए, वैसा ही कुछ इन कार्ड कंपनियों के साथ भी होगा। जो भी हो, आम जन और कारोबारियों के लिए ये एक बहुत अच्छी खबर है और देश के लिए भी, क्योंकि इससे विदेशी कंपनियों की पकड़ से कुछ हद तक तो मुक्ति मिलेगी ही। जाते जाते आपसे निवेदन कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इससे आपको तो कंप्यूटर, मोबाइल, नई टेक्नोलॉजी इनके वीडियो मिलते रहेंगे, साथ में मेरा भी उत्साह कायम रहेगा। नमस्कार।